Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों ये है मांसपेशियों से रिलेटेड क्वेश्चंस, एनाटॉमी और फिजियोलॉजी से रिलेटेड पांचवा वीडियो है। मैं यूथ कंपटीशन से वीडियो का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जैसे कि Madhya Pradesh, UP TGT PGT, UP LT grade, BPSC TRE four and physical education से रिलेटेड सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप कर रहे हैं तो मेरे साथ डेली बेसिस पे जुड़ी रहिए। दोस्तों अभी तो वर्तमान में जो है किसी चीज़ की नोटिफिकेशन नहीं दिख रही है, बट जैसे ही आएगी आपके पास टाइम नहीं रहेगा। डेली बेसिस पर आप कुछ कुछ टाइम देते रहिए हर काम करते हुए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा शुरू से लास्ट तक, एक एक क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण होता है, एक नंबर आपको सिलेक्शन से रोकता है, तो इसलिए किसी भी चीज़ को इग्नोर करना अच्छा नहीं है। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि पिछली जांघ की मांसपेशियां क्या कहलाती हैं। तो आपको पता है जो सामने जांघ के सामने की मांसपेशी को क्वाड्रिसेप्स कहते हैं, चार मांसपेशियों से मिलकर बना होता है। और जांघ के पीछे की मांसपेशी को हम हैमस्ट्रिंग muscle कहते हैं। यह हैमस्ट्रिंग मसल्स जो है तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। यह जो है सभी जो तीनों मिलकर हैमस्ट्रिंग कहलाती हैं, सभी घुटनों को झुकाती है, यानी घुटने को मोड़ने का काम करती हैं और हिप को विस्तार करती हैं, जिसका अर्थ है कि वे आपको अपने पैर को एक झुकाव की स्थिति होने पर सीधा करने में सक्षम बनाती हैं और अपने जांघ को नितंबों की ओर ले जाती हैं। हैमस्ट्रिंग मांसपेशियां चलने और दौड़ने सहित कई सामान्य गतिविधियों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। इसका जस्ट उल्टा आपका होता है जो जांघ के सामने की मांसपेशी क्वाड्रिसेप्स होती है, जो चार मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis, जो हिप को मोड़ने और घुटने को विस्तार करने का काम करती है। ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, तकनीकी शब्दों में मांसपेशीय खिंचाव क्या कहलाता है। तो दोस्तों मांसपेशी खिंचाव जो स्ट्रेन है उसको हम तनाव कहते हैं, यानी स्ट्रेन कहते हैं। मांसपेशी या टेंडन में जो चोट आती है या खिंचाव होता है, आवश्यकता से अधिक खिंच जाता है, उसे हम स्ट्रेन यानी कि खिंचाव कहते हैं। एंड जो, जो टेंडन होता है मांस कंकाल मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है, और जो आपका लिगामेंट होता है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है। लिगामेंट की चोट को हम स्प्रेन यानी कि मोच कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, श्वेत मांसपेशी तंतु कौन से प्रदर्शन हेतु बेहतर होते हैं। तो दोस्तों श्वेत मांसपेशी तंतु जो होती है व्हाइट muscle फाइबर, जैसे कि हमारे शरीर में जो मसल्स होते हैं दो प्रकार के फाइबर्स होते हैं, रेड muscle फाइबर और व्हाइट muscle फाइबर।
जो वाइट muscle फाइबर होते हैं ये कंकाल मांसपेशियों यानी कि स्केलेटल मसल्स में ज़्यादा होते हैं, और जो रेड muscle फाइबर होता है वो स्मूथ यानी कि अरेखित पेशियों में होते हैं, और सबसे ज़्यादा रेड muscle फाइबर आपका हृदय पेशियों में होता है। तो श्वेत muscle फाइबर जो होता है वाइट muscle फाइबर वो धीरे धीरे तेज़ी से संकुचित होता है, यानी फास्ट ट्विस्ट फाइबर होता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तेज संकुचन, फास्ट कंट्रैक्शन। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तीसरा का बी। जबकि वाइट रेड muscle फाइबर जो होता है वो धीरे धीरे संकुचित होता है। जो वाइट muscle फाइबर होता है ये हीम प्रोटीन मायोग्लोबिन के कारण लाल रंग, लाल रंग की दिखाई देती हैं। इनमें संकुचन तेजी से होता है। ये इन मांसपेशियों की फाइबर 30 सेकेंड से कम समय तक चलने वाली उच्च तीव्रता वाली क्रियाएं बनाते हैं, जैसे स्प्रिंट दौड़ हो गया, स्ट्रेंथ वाले जो भारोत्तोलन हो गया, इसमें वाइट muscle फाइबर काम करते हैं। जबकि एंडोरेंस वाले जो एरोबिक क्रियाएं हो गया उसमें जो है आपका रेड muscle फाइबर कार्य करते हैं। वाइट muscle फाइबर जो स्प्रिंट वाले होते हैं इसमें लैक्टिक एसिड बनता है, जबकि रेड muscle फाइबर जो एंडोरेंस वाले होते हैं उसमें लैक्टिक एसिड नहीं बनता। क्वेश्चन नंबर फोर है, मानव शरीर के वजन का कितना प्रतिशत वजन स्वैच्छिक मांसपेशियों का होता है? तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो हमारे शरीर का कुल वजन का जो मांसपेशियों का भार होता है वो पैंतालीस परसेंट होता है, और उस पैंतालीस परसेंट में सबसे ज़्यादा होता है आपका रेखित पेशियां यानी कि जो स्केलेटल मसल्स होती हैं वो चालीस परसेंट। यहाँ पे चालीस परसेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। और ये हमारे शरीर का एक बटे चार भाग, जो मांसपेशियों में एक बटे चार भाग प्रोटीन तथा तीन बटे चार भाग पानी यानी कि पचहत्तर परसेंट पानी होता है। सर्वाधिक पेशियां जो है हमारे पीठ में होती हैं, एक सौ अस्सी पेशियां होती हैं, याद रखिएगा। जो हमारे मांसपेशियों का अध्ययन को मायोलॉजी कहा जाता है। हमारी मांसपेशी कोशिकाएं जो है भ्रूण के मीसोडर्म से बनती हैं, जबकि आपके आंखों की जो आयरिस और सिलियरी पेशी होती है भ्रूण के एक्टोडर्म से बनती, बनती है। ये अपवाद है आपका। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई को हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई को हम सार्कोमियर कहते हैं। क्या कहते हैं? सार्कोमियर। ठीक है, कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट को, संकुचनशील इकाई को हम कहते हैं सार्कोमियर, जबकि कार्यात्मक इकाई को, फंक्शनल यूनिट को हम मायोफाइब्रिल कहते हैं। इसमें मायोफाइब्रिल राइट दिया है, जबकि राइट आंसर होगा आपका सार्कोमियर। सार्कोमियर जो है दोनों सार्कोमियर के बीच में एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट होता है। जैसे कि एक्टिन की फिलामेंट जो है, जैसे कि आपका ये बीच वाला मोटा हो गया मायोसिन फिलामेंट, और ये आपका एक्टिन फिलामेंट हो गया पतला फिलामेंट।
ठीक है, दो फिलामेंट होते हैं एक्टिन और मायोसिन। एक्टिन पर ही एक आपका जेड लाइन होता है। ठीक है, इन दो जेड लाइनों के बीच के स्थान को हम सार्कोमियर कहते हैं। और यहाँ पे आपका आई बैंड होता है जो केवल, जिसमें केवल एक्टिन उपस्थित होता है। ए बैंड में जो है आपका एक्टिन मायोसिन दोनों उपस्थित होता है। यहाँ पे आपका होता है एच जोन, जिसे एम लाइन यहाँ पे कट करती है। जब मांसपेशी कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन पर फिसलने पर जो मांसपेशी कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो यहाँ पे एम लाइन यानी कि जो एच जोन होता है वो गायब हो जाता है, एक्टिन जो है मायोसिन पर फिसलती है। तो इसी जो जेड लाइन होता है इसके बीच के स्थान को हम सार्कोमियर कहते हैं, जिसको हम संकुचनशील इकाई कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कॉफ यानी पिंडली मांसपेशी का वैज्ञानिक नाम क्या है? कॉफ यानी कि पिंडली की मांसपेशी का वैज्ञानिक नाम है गैस्ट्रोनीमियस। क्या है? गैस्ट्रोनीमियस। इसे कॉफ मसल्स कहते हैं। यहाँ पे गैस्ट्रोनीमियस आपका राइट आंसर होगा। जांघ के पीछे की मांसपेशी, सॉरी दोस्तों, काफ यानी पिंडली की मांसपेशी को गैस्ट्रोनीमियस कहते हैं। और जो हमारे पीठ के पीछे की मांसपेशी है ट्रैपेजियस कहते हैं। छाती की मांसपेशी को हम पेक्टोरलिस मेजर कहते हैं। ऊपरी बाहों की मांसपेशी बाइसेप्स, उसके पीछे की ट्राइसेप्स। यहाँ पे सभी मांसपेशियों के बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है। जैसे बॉक्सर मसल्स आपका सेरेटस एंटीरियर, रोइंग मसल्स आपका latissimus dorsi, swimmer muscles deltoid और लैटिमस डोर्सी, थ्रोइंग मसल्स किसी चीज़ को फेंकने के काम आता है pectoralis major, tailor muscle sartorius को कहते हैं, मलखम या राइडर मसल्स एरेक्टर मंगस को कहते हैं, लिफ्टर मसल्स किसी को लिफ्ट देने का काम आता है deltoid muscles, calf muscles gastrocnemius को, ठीक है, और राई राइप क्लिम्बर मसल्स लैटिमस डोर्सी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वह पेशी जो सिर को घुमाती है। तो दोस्तों स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड, स्प्लेनियस कैपिटस, लॉन्गिसिमस कैपिटस, ये तीनों गर्दन में पाई जाती हैं और ये तीनों मिलकर सिर को घुमाने में काम आती हैं। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तीनों पेशियां गर्दन में पाई जाती हैं और जिसके सहारे सिर को दाएं बाएं ऊपर नीचे घुमाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, व्यायाम के दौरान मांसपेशियों के सिकुड़न को किसके उपभोग द्वारा रोका जा सकता है? तो दोस्तों मांसपेशियों की जो सिकुड़न होती है, क्रैम्प आ जाती है, उसको हम किसके द्वारा रोक सकते हैं? तो कम वसा वाला कैल्शियम युक्त आहार लेकर के एंड पोटेशियम युक्त भोजन लेकर के, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन और जल लेकर के, तो उपरोक्त सभी के द्वारा हम मांसपेशियों में जो सिकुड़न या क्रैम्प आ जाता है उसको हम रोक सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यहाँ पे आपको नीचे दिए गए कूट में से सही क्रम को चुनना है, सही क्रम यहाँ पे आपको लगाना है। तो इस क्रम में सबसे पहले आपका क्या हो जाएगा? सबसे पहले आपका यहाँ पे होगा संचलन कार्यक्रम का निर्माण। सबसे पहले संचलन कार्यक्रम का निर्माण होगा।
उसके बाद आपका अपवाही प्रक्रिया होगी। अपवाही प्रक्रिया के बाद आपका संबंधित मांसपेशियों की क्रिया संपन्न होगी। उसके बाद संचलन का क्रियान्वयन आरंभ होगा, तब अभिवाही प्रक्रिया होगी। ठीक है, इस प्रकार three one two four five आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस है, उस मांसपेशी प्रोटीन को पहचानिए जो थिक फिलामेंट का हिस्सा नहीं है। तो दोस्तों जो थीन मतलब होता है पतला और थिक मतलब होता है मोटा। जो थीन यानी कि पतला फिलामेंट होता है उसको एक्टिन बोलते हैं, जिसमें दो प्रोटीन होता है ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन। और जो थिक फिलामेंट मोटा फिलामेंट होता है उसको मायोसिन बोलते हैं, जिसमें myosin C protein M protein होता है। तो यहाँ पे myosin C protein M protein तीनों आपका मायोसिन यानी कि थिक फिलामेंट का हिस्सा है, जबकि ट्रोपोमायोसिन एक्टिन का हिस्सा है, इसलिए यहाँ पे एक्टिन आपका राइट आंसर होगा, ट्रोपोमायोसिन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि प्रोनेटर टेरस मांसपेशियों का संबंध शरीर के किस अंग से है? दोस्तों ये हमारे भुजा में पाई जाती है, आर्म में, प्रोनेटर टेरस मांसपेशी। क्वेश्चन नंबर बारह है कि स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी की निम्न अवस्थाओं में से कौन सी एक फेज नहीं है? तो दोस्तों जो हक्सले हैं उन्होंने स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत दिया था उन्नीस सौ चौवन में, और उन्होंने इसके पांच फेज बताए थे, विश्राम, उत्तेजना, संकुचन, पुनर्भरण और विश्राम। तो यहाँ पे उत्तेजना, आराम, शिथिलीकरण ये सभी होंगे, बट आपका फैलाव नहीं होगा, एक्सटेंशन नहीं होगा, एक्साइटेशन, रिलैक्सेशन एंड आपका होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं? How many muscles are there in human body? तो छः सौ उनतालीस मांसपेशियां पाई जाती हैं मानव शरीर में, कुल भार का पैंतालीस परसेंट, और सबसे ज़्यादा कंकाल मांसपेशियां यानी रेखित पेशियां पाई जाती हैं चालीस परसेंट। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्न में से कौन सी मांसपेशी कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी है? Which of the following muscle is the widest muscles of the waist? तो यहाँ पे आपका लैटिमस डोर्सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Latissimus dorsi जो है ये आपका वक्ष एवं पीठ के पिछले भाग को ढकती है तथा यह भुजा को पीछे और नीचे की ओर खींचती है तथा कंधे का आंतरिक भाग को घुमाती है, इसलिए इसे रोइंग मसल्स भी कहते हैं। यह कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है। एंड यहाँ पे जो है लैटिमस डोर्सी, लेवेटर स्केपुलरिस और रेहोम्बोइड, ये तीनों मांसपेशियां पीठ की मांसपेशियां होती हैं। ट्रेपेजियस मांसपेशी कंधे की मांसपेशी होती है, गर्दन, कंधे, कंधे के पीछे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मानव शरीर में सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशियां कहाँ होती हैं? तो दोस्तों आपको पता है कि सबसे पावरफुल मसल्स आपके निचले जबड़े, जो वहाँ पे आपका सबसे मजबूत हड्डी मैंडिबल होता है, उसी के ऊपर चढ़ा हुआ मसेटर मसल्स जो होता है सबसे शक्तिशाली मांसपेशी होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मानव शरीर में मांसपेशियों के प्रकार है। तो आप सबको पता है तीन प्रकार की होती है, voluntary, involuntary and cardiac muscles. Voluntary, involuntary and cardiac muscles. दोस्तों इन मांसपेशियों को अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि हम वॉलेंट्री मसल्स को ऐच्छिक मांसपेशी, रेखित पेशी एंड स्केलेटल मसल्स, स्ट्रेटाइड या स्ट्रिपेड मसल्स कहते हैं, जो हमारे इच्छा अनुसार कार्य करती हैं। इसको कंट्रोल सीएनएस करता है, सेंट्रल nervous system. ये हमारे शरीर में कोई भी गति इसी के द्वारा होता है, जैसे biceps, triceps, deltoid, quadriceps, pectoralis major. इसमें एक्टिनोमायोसिन फिलामेंट होता है। और दूसरा होता है आपका इनवॉलेंट्री, जिसे हम अनैच्छिक मसल्स या अनस्ट्रिपेड या नॉन स्ट्रिपेड या स्मूथ मसल्स बोलते हैं, जो अपने आप कार्य करता है। और यह अंदरूनी अंगों जैसे कि अंगों में जो एपिथेलियल टिश्यू से ढकी होती है, ये छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट की पेशी, फेफड़ों, लीवर की में पाई जाती है आंतरिक अंगों में। और जो तीसरा होता है आपका कार्डियक मसल्स, वो तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। एंड जो आपका ऐच्छिक पेशी होता है बेलनाकार होता है, कंकाली होता है और तीव्र संकुचन होता है, और इसमें श्वेत पेशी तंतु यानी व्हाइट muscle फाइबर की ज़्यादा मात्रा पाई जाती है रेखित पेशियों में, और लैक्टिक अम्ल बनता है। एंड जो अरेखित पेशियाँ होती हैं उसमें वो अनैच्छिक प्रकार की होती हैं, इनवॉलेंट्री, और तुर्क के आकार की अकंकाली पेशी होती है, आंतरिक अंगों पे पाई जाती है, इसमें धीमा संकुचन होता है, इसमें लैक्टिक एसिड नहीं बनता है एंड रेड muscle फाइबर ज़्यादा, रेड muscle फाइबर उपस्थित होता है। और जबकि हृदय पेशी जो होती है अनैच्छिक होती हैं, बेलनाकार होती हैं। हृदय पेशी तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड एंडोकार्डियम। और हृदय पेशियाँ धीमा संकुचन होता है, इसमें लैक्टिक एसिड नहीं बनता है, और सबसे ज़्यादा रेड muscle फाइबर जो है आपका हृदय पेशियों में होता है, याद रखिएगा। लैक्टिक एसिड ओनली आपका स्केलेटल मसल्स रेखित पेशियों में बनता है, जिसमें व्हाइट muscle फाइबर ज़्यादा होता है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मांसपेशियों में किस तत्व की पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? तो दोस्तों यहाँ पे ग्लाइकोजन जो है, जो आपका संयुक्त या पॉलीसैकेराइड्स शर्करा होता है, जो शरीर में सरल शर्कराओं के योग से बनता है और यकृत यानी लीवर और पेशियों में यह संचित रहता है। आवश्यकता पड़ने पर शरीर इसको पुनः ग्लूकोज में बदल देता है, तब खिलाड़ियों को ऊर्जा प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, शरीर की सबसे मजबूत स्नायु कौन सी है? The strongest muscles in the body. Strongest muscles तो आपका निचले जबड़े का मसेटर मसल्स है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे मसेटर मसल्स नहीं दिया है, तो उस अकॉर्डिंग आपका जो हमारे सही आंसर हो जाएगा रेक्टस फेमोरिस हो जाएगा, क्योंकि रेक्टस फेमोरिस हमारे जांघ की सबसे मजबूत और शक्तिशाली मसल्स है। Rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis, इस चारों मिलकर क्वाड्रिसेप्स मसल्स का निर्माण करती हैं, जो जांघ के सामने की मसल्स होती हैं, जो जांघ की सबसे बड़ी और सबसे शक्तिशाली पेशी होती है। रेक्टस फेमोरिस को किक लगाने में सहायक होती है, इसलिए इसको किक मसल्स भी बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हमारे शरीर के वसा तथा टिश्यू के मूल को क्या कहते हैं? The combination of fat and tissue in our body is called, तो इसको हम बॉडी कंपोजिशन बोलते हैं। इसके तीन मुख्य घटक होते हैं, मांसपेशी, वसा और अस्थि। एक औसत वयस्क नर और मादा शरीर में शरीर के कुल भार के अनुपात में क्रमशः पंद्रह और बीस प्रतिशत वसा की मात्रा होती है। क्वेश्चन नंबर बीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम क्या है? अभी मैं दोस्तों जस्ट बताई थी कि सभी पेशियों को कई नामों से जाना जाता है, तो अनैच्छिक पेशियों को हम अरैखिक पेशी भी कहते हैं और involuntary, unstriated, non striated, smooth muscles आदि नामों से जानते हैं। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का बीस क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चंस पे कोई डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।